चलिए देखिए, आपका जो एफएम का पेपर है, हालाँकि डिस्कस किया हुआ है लेकिन फिर मैं बता देता हूं, मैं आज थोड़ा सा टाइम बच रहा है तो मैं एफएम के ऊपर भी बात कर लूंगा, एमए के ऊपर भी बात कर लूंगा, मैनेजमेंट अकाउंट पे भी। तो पहले हम एफएम जो कि कॉमन बच्चे जिस क्लास में हैं, एफएम के अंदर बेसिकली जो क्वेश्चन पेपर होगा वो कैसा डिजाइन होके आएगा, पेपर कैसा होगा। टोटल क्वेश्चन जो होंगे, question number one, question number two, question number three, question number four and question number five, पांच चैप्टर रहेंगे आपके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन का A part that is theory का है, एंड बी पार्ट आपका time value of money TVM में से बनेगा, वन हो गया। इसके बाद इसके साथ और वाला क्वेश्चन आएगा, वैसे बाद में बताता लेकिन अभी बता रहे हैं आपको। A part time value of money और बी पार्ट आपका थ्योरी, और ये जो वन रहेगा ना, ये टोटल रहने वाला है यूनिट नंबर वन से, यानी जो फर्स्ट क्वेश्चन आएगा वो यूनिट नंबर वन से ही आएगा। और यूनिट नंबर वन अभी हमने स्टार्ट नहीं किया, थ्योरेटिकल चैप्टर है और टाइम वैल्यू ऑफ मनी में बारह से पंद्रह सवाल है। और जो बच्चे मैथ्स पढ़ रहे होंगे, सेम मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस में जो पढ़ा था एग्जैक्टली सेम है, कुछ भी चीजें अलग नहीं है और उससे बहुत कम है, मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस से तो बहुत सारा कम है। सेकंड क्वेश्चन आएगा सर, सेकंड क्वेश्चन जो आएगा वो आएगा आपका, आपका कैपिटल बजटिंग, और इसके और में जो रहेगा दैट इज कैपिटल बजटिंग। अब इसमें कई बार ये रहता है कि और में थ्योरी आ सकता है, लेकिन रेयर चांसेस में थ्योरी आने का। ये पूरा का पूरा यूनिट नंबर आपके टू से बनेगा, यानी यूनिट नंबर टू से एक सीधा क्वेश्चन, अगर सौ का पेपर आया तो बीस नंबर का क्वेश्चन दिखेगा, अगर पिछहत्तर का पेपर आया तो पंद्रह नंबर का आपको क्वेश्चन दिखेगा। इसके अंदर थ्योरी आने के चांसेस बहुत कम, एक ऐसा क्वेश्चन यही है जिसके अंदर थ्योरी नहीं आता है। Sir question number three, A part B part और ए पार्ट और बी पार्ट। अब देखिएगा इसको कैसे कवर करेगा एग्जामिनर। ए पार्ट में आएगा आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल, और बी पार्ट में आएगा थ्योरी। थ्योरी आपका आ जाएगा वैल्यू ऑफ फर्म। आपको यूनिट नंबर थ्री याद होगा, उसमें कॉस्ट ऑफ कैपिटल था, वैल्यू ऑफ फर्म था, ईबीआईटी एनालिसिस था और एक लीवरेज था, ऐसे था ना। बी पार्ट में आ जाएगा आपका लीवरेज और इसमें थ्योरी आ जाएगा आपका, हो सकता है ईबीआईटी का, ऐसे बनेगा। अब इसमें मल्टीपल ऑप्शंस हो सकते हैं, हो सकता है कॉस्ट ऑफ कैपिटल का थ्योरी आ जाए और वैल्यू ऑफ फर्म का क्या आ जाए, प्रैक्टिकल आ जाए। हो सकता है लीवरेज का थ्योरी दे दे और ईबीआईटी का प्रैक्टिकल। उसमें चार ही चैप्टर थे, याद होगा आपको, cost of capital, leverage, value of firm, EBIT. तो ऐसे ऑप्शन बनेगा तीन, और ये जो बनेगा हमारा टोटल बनेगा यूनिट नंबर थ्री से। भाई बहुत कम टाइम बचा एक तरीके से, और जो बच्चे शुरू से पढ़ रहे हैं उनको तो कोई टेंशन ही नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है, सारी चीजें चल रही है उसमें। क्वेश्चन नंबर चार, ए पार्ट आपका वॉल्टर मॉडल या गॉर्डन और बी पार्ट थ्योरी, और में जो रहेगा आपका, और में जो रहेगा वो रहेगा आपका एमएम अप्रोच, पूरा एमएम अप्रोच। ये हो गया आपका यूनिट नंबर जो अभी खत्म किया है फोर। तो यूनिट नंबर फोर तो हमने बिल्कुल कंप्लीट खत्म कर लिया है। दैट is इसमें गॉर्डन मॉडल भी हो गया, वॉल्टर भी हो गया, थ्योरी भी हो गया, एमएम भी हो गया, कंप्लीट हो गया, इसमें कुछ बचा नहीं है। यूनिट नंबर फाइव, ये बड़ा चैलेंजिंग और बड़ा सरप्राइज क्वेश्चन रहता है पांचवा हमेशा एग्जाम में। अब ऐसा हो सकता है पांचवे को तीसरे पे प्लेस कर दे, ये सरप्राइज रहता है। नॉर्मली होगा वर्किंग कैपिटल ए पार्ट और बी पार्ट में होगा आपका थ्योरी, और में राइट शॉर्ट नोट आ जाएंगे जिसके अंदर A B C D E ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन बन जाएंगे। वो क्वेश्चन किस पे होगा सर? वो रिसीवेबल मैनेजमेंट के क्वेश्चन होंगे, वो वर्किंग कैपिटल के क्वेश्चन हो सकते हैं, वो इन्वेंट्री के क्वेश्चन हो सकते हैं सर, वो कैश मैनेजमेंट के क्वेश्चन हो सकते हैं, थ्योरी। तो वो पांच थ्योरी दे देंगे, बोलेंगे कोई भी चार करो, ठीक है ना। पांच थ्योरी दे देंगे, कोई भी चार, या चार थ्योरी दे देंगे, कोई भी पांच। लास्ट ईयर भी सेम यही पैटर्न था। अगर लास्ट ईयर का मैं बताऊं तो मेरे पास ये कौन सा पेपर है अभी, ये है प्रोग्राम का।
प्रोग्राम के और में आया था दैट इज कैश बजट क्या होता है समझाइए, cost of liberal credit policy क्या होता है बताइए, शॉर्ट टर्म सोर्स फंड क्या होता है बताइए, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी क्या होता है बताइए। तो यानी अगर हम यूनिट नंबर पांच में बात करें तो इसमें सबसे ज्यादा चैप्टर है cost of working capital, operating cycle, receivable management, cash management और एक last EOQ inventory management. तो टोटल इसमें पांच चैप्टर है, तो पांचों को मिक्स करके देते हैं। तो पेपर का पैटर्न तो आपको पता ही चल गया। इसमें से देखो हमने थर्ड यूनिट पूरा कंप्लीट कर लिया, फोर यूनिट पूरा कंप्लीट कर लिया, फिफ्थ यूनिट भी पूरा कंप्लीट हो गया। जो बच्चे लेट ज्वाइन हुए थे, बाद में हुए तो उनका नहीं हुआ तो उनका मैं रिवीजन में करा दूंगा, बाकी फिफ्थ भी हो गया। हमारा बचा क्या है सर? यूनिट नंबर टू बचा है मेनली, जो कि हम वेडनेसडे से स्टार्ट करेंगे यूनिट नंबर टू, और उसके बाद यूनिट नंबर वन तो थ्योरी और छोटा सा चैप्टर है एक, उसको करेंगे। तो ज्यादा टाइम हम लगाने वाले हैं। नवंबर का मंथ हमारा ज्यादा से ज्यादा जो टाइम यूज होगा दैट इज कैपिटल बजटिंग पे। इसको इस बार मैं इस तरीके से कराने की कोशिश करता हूं, मैक्सिमम बच्चे जो कॉलेज के हैं, रेगुलर कॉलेज के हैं, उनको पता होगा कि ये वाले यूनिट ज्यादा टेंशन भरा है कॉलेज के अंदर, और टीचर बार-बार इसी में से टेस्ट दे देते हैं, बार-बार इसी यूनिट को पकड़ लेते हैं। इसलिए मैंने सोचा है कि इसको इतने सिंप्लिसिटी से और ऐसे सिस्टमेटिक तरीके से हम स्टार्ट करेंगे जिससे कि हमारा चैप्टर बहुत आसान से हो जाए, यानी कहीं ना कहीं जितने भी चैप्टर करें उसी के इक्विवेलेंट हो जाए। कुछ इसमें टेक्निक्स हैं और कुछ इसमें हमारे सिंपल कैलकुलेशन है, तो मैं अपने ही अकॉर्डिंग कराऊंगा ये वाला पूरा चैप्टर। किताब में दो पार्ट में बांटा हुआ है, कैश कैपिटल बजटिंग और एक है कैपिटल बजटिंग के टेक्निक्स, लेकिन मैं दोनों चैप्टर को मिला के कराने वाला हूं जो कि आपको सिंपल हो जाए और दोनों ही चैप्टर हो जाएगा। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा ओवरऑल आपका था किसका, एफएम का, किस हिसाब से आपका पेपर आएगा, ये चीजें आपके पास आपके पास नवंबर का मंथ है और आपके पास दिसंबर का आधा महीना है, तो टोटल आपके पास कितने बचे हैं, पैंतालीस दिन बचे हैं। तो चालीस से पैंतालीस दिन में जिन बच्चे ने अभी ज्वाइन किया है उसको मैं स्ट्रेटेजी बता रहा हूं कि कौन सा चैप्टर कैसे करना है। कंटेंट में फोल्डर डाला हुआ है कि पहले प्रायोरिटी बेसिस पे कौन सा चैप्टर करें ताकि आगे दिक्कत ना आए, और अगले चैप्टर से आप चैप्टर कैपिटल बजटिंग वाले में जुड़ जाएं और टाइम पे लाइव क्लासेस होगी आपकी, जो सात बजे की टाइमिंग है आपकी वही रहेगी, और उस टाइम से आप रेगुलर रहें, क्लास अटेंड करें और नोटिंग जरूर करें, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। इस चैप्टर का किसी भी पीछे होने वाले चैप्टर से कोई लेना देना नहीं है, ये चीज मैं क्लियर कर दूं, किसी चैप्टर से कोई लेना देना नहीं है, बल्कि ये आपको कहीं ना कहीं एक दो पॉइंट एक्स्ट्रा ही सिखा देगा। हाँ, टीवीएम कैपिटल बजटिंग से रिलेटेड है, तो पहले मैं कैपिटल बजटिंग कराऊंगा फिर मैं टीवीएम कराऊंगा, क्योंकि वो उससे रिलेटेड है। बहुत सारी चीजें, सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होगी। और जो भी आपके 45 डेज बचे हैं उसको अच्छे से यूटिलाइज करिए। सारे सब्जेक्ट्स को पढ़ने हैं और सभी को इक्वल आप इंपॉर्टेंस देके पढ़िए तो बेटर रहेगा, ठीक है। सभी का मार्केट में टेन ईयर भी आ चुका है, जिनको टेन ईयर लेना है वो टेन ईयर ले सकते हैं। मैंने कई बार डिस्कशन किया है वीडियो में, नियर बाय शॉप से मिल जाएगा। प्रैक्टिस करने का मैंने पैटर्न बिल्कुल बता दिया है कि आप पहले हमारे वीडियो या फिर जहां भी पढ़ रहे हैं पहले बुक के क्वेश्चन करिए, फिर पास्ट ईयर के क्वेश्चंस करिए। अब जैसे कि अभी हमने एक fast track batch, batch launch भी कर दिया है, तो फास्ट ट्रैक बैच लॉन्च हुए काफी टाइम हो गया, कल लास्ट है, कल लास्ट रहेगा ये फास्ट ट्रैक बैच। और जिन बच्चों को ज्वाइन करना हो दशहरे दशहरे तक के लिए निकाला था कुछ बच्चों के लिए, उसके बाद इसके अंदर एडमिशन क्लोज हो जाएगा आपका फास्ट ट्रैक बैच वाले बैचेस के अंदर। फिर नॉर्मल बैच ही रहेगा जो पुरानी रिकॉर्डेड है वो मिलेगा। तो उसके अंदर बाकी प्राइसिंग जो है अभी दशहरे पे बहुत अच्छे ऑफर में दिया जा रहा है, जिनको लेना है डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है सारे WhatsApp नंबर, आप कांटेक्ट करके ले सकते हैं। बाकी मेरा तो एक ही पर्पस है कि आप स्टडी स्टार्ट कर दीजिए और स्टार्टिंग से जो पढ़ रहे हैं वो पढ़ते रहिए। अभी आपके पास जो छुट्टी है, जितने भी टाइम मिले हैं, ये गोल्डन टाइम है, इसके अंदर आप एंजॉय थोड़ा सा अगर आप कम कर ले, टाइम सेव करके, और जिन जो जॉब कर रहे हैं स्पेशली उनको 4-5 दिन की छुट्टी मिलेगी, वो इस टाइम पे चाहे ना तो बहुत तेजी में अपने सिलेबस को खत्म भी कर सकते हैं। तो होपफुली आपको हेल्प मिल रहा होगा वीडियो से। Thank you so much. मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो में।